तो आज की क्लास में हम लोग क्या देखेंगे? Single phase power factor meter, ठीक है? पावर फैक्टर मेजर करने के लिए जो आ, हम मीटर यूज करेंगे वो देखेंगे, सिंगल फेज देखेंगे, उसके बाद थ्री फेज देखेंगे, ठीक है? तो देखो मेनली हमें देखना होगा कि हम ये Power Factor Meter यूज क्यों करते हैं। हम तो पावर तो किससे भी निकाल सकते थे, आपके एमीटर से भी निकाल सकते थे, राइट, या फिर वॉट मीटर से भी निकाल सकते थे जो मैंने पहले आपको पढ़ाया था। तो हम इसमें Power Factor Meter यूज करने की क्या जरूरत पड़ी आपको पावर फैक्टर कैलकुलेट करने के लिए? तो देखो ये जो वॉट मीटर, एमीटर और वोल्ट मीटर था, उसमें क्या था कि जो मैंने वॉट मीटर आपको बताया था उसमें भी क्या था, कुछ एरर आ रहे थे, राइट। तो क्या होता है कि ये कुछ ये तीनों जो मेथड है ना, वॉट मीटर, एमीटर और वोल्ट मीटर जो मेथड्स हैं, ये क्या होता है, इनके लिमिटेशंस होते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, बहुत एक्यूरेसी नहीं होती है इसमें, हाई एक्यूरेसी नहीं होती है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि चांस होता है एरर का, तो इसलिए हम क्या करते हैं कि हम इन मेथड्स को ना इंडस्ट्रियल यूज, इंडस्ट्रीज में यूज नहीं करते हैं। तो इंडस्ट्रियल यूज के लिए हम क्या यूज करते हैं, मेजरमेंट ऑफ पावर फैक्टर के लिए हम क्या यूज करते हैं, आपका Power Factor Meter, ठीक है। अब देखो जो अपना पावर सिस्टम ट्रांसमिशन, जो पा-, पावर ट्रांसमिशन सिस्टम होता है या फिर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है, तो उसमें क्या होता है आपका जो हम उसमें पावर फैक्टर मेजर करते हैं एट डिफरेंट डिफरेंट स्टेशन, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, आपका Power Factor Meter यूज करते हैं, समझ गए। तो देखो अब इसमें क्या होता है, तो ये जो आपको, अ, पावर फैक्टर जो मीटर है ये क्या प्रोवाइड करता है, आपको बताता है कि आपका लोड क्या है, आपका लोड, अ, किस टाइप का लोड है, लैगिंग है या फिर लीडिंग लोड है, ठीक है। जिसके काम, जिसके, अ, किसमें हेल्प करता है आपके पावर ट्रांसमिशन, मतलब लॉसेस जो होते हैं आपके पावर ट्रांसमिशन लाइन या डिस्ट्रीब्यूशन में सिस्टम में, उसे कैलकुलेट करने के लिए इसे यूज करते हैं, राइट। तो देखो अब, अ, मतलब ये जो आपका है, अ, इसलिए क्या हुआ कि हमें अलग से एक मतलब, अ, इंस्ट्रूमेंट की जरूरत पड़ी ताकि हम क्या कर सके एक्यूरेटली और काफी प्रिसाइजली हम आपके पावर फैक्टर को मेजर कर सके, that is Power Factor Meter, ठीक है। कौन सा है, Power Factor Meter, समझ गए यहाँ तक। तो ये किसका डायग्राम है आपका, single phase, अ, Power Factor Meter का, ठीक है। तो सबसे पहले इसका हम क्या देखेंगे, कंस्ट्रक्शन देखेंगे। कंस्ट्रक्शन में कौन-कौन से एलिमेंट्स हमने इसमें यूज किए, राइट। तो देखो इसमें क्या-क्या हमने यूज किया। ये क्या आपका जो सिंगल फेज, अ, ये आपको इलेक्ट्रोडायनामिक क्या है, Power Factor watt meter है। तो इसमें क्या होता है कि आपका, अ, दो कॉइल्स होते हैं, ठीक है। फर्स्ट कॉइल आपका क्या होता है, फिक्स कॉइल होता है, एंड सेकंड कॉइल is यहाँ पे मतलब कॉइल लगा होता है, मैंने लाइन से मैंने शो किया। और सेकंड कॉइल क्या आपका होता है, that is a moving coil, this one is A and B is a moving coil, समझ गए।
तो आपका जो फिक्स कॉइल होता है वो क्या होता है? Fix coil splitted into a two parts and connected in series with the load which carries the load current. ठीक है, ये क्या होता है? It is splitted into two parts and it is connected in series with the load. ये क्या होता है? दो पार्ट्स में स्प्लिटेड होते हैं। ठीक है, और क्या होता है कि आपका ना ये जो इस क्या होता है, ये आपका जो लोड करंट है वो कैरी करता है। मान लो यहाँ से I current जाएगा, वही करंट कहाँ जाएगा? आपके लोड में जाएगा। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। तो इसमें आप लिख लेना कि fix coil are splitted into two parts and connected in series with the load which carry the load current. समझ गए? अब सेकेंड आपका कौन सा कॉइल था? That is a moving coil. तो आपका मूविंग कॉइल क्या होता है कि moving coil of a electrodynamic power factor meter is also splitted into two parts. ठीक है, लिख लेना कि moving coil of power factor meter is also splitted into two parts. समझ गए? And both are placed from each other by a 90 degree. समझ गए यहाँ तक? अब देखो, and the both coil is lies between the fix coil. ठीक है, आपके यहाँ पे भी फिक्स कॉइल है और यहाँ पे फिक्स कॉइल है, तो both moving coil is lies between the fix coil. यहाँ तक आपने लिख लिया। अब देखो, जो आपका जो दोनों मूविंग कॉइल होता है, this one, this moving coil, तो both moving moving coil is connected across the supply. कहाँ से कनेक्टेड होता है? देखो यहाँ पे कनेक्टेड है, ये दोनों का एंड एंड यहाँ पे कनेक्टेड है और ये दोनों का एंड यहाँ पे कनेक्टेड है। तो ये क्या होता है कि both moving coil connected connected across the supply. समझ गया? अब देखो, the moving coil A, this one, the moving coil A is connected with series resistance R. ठीक है, ये क्या आपका जो आपका ये मूविंग कॉइल है सीरीज रेजिस्टेंस are से कनेक्टेड है। यहाँ तक समझ में आ गया? And carries the connect carries the current I which is proportional to the supply voltage, जो किसके प्रोपोर्शनल है? आपके सप्लाई वोल्टेज के प्रोपोर्शनल है। And second coil that is a moving coil B, it is connected with the inductance that is L and also carries the current I B. यहाँ तक समझ में आ गया? अब देखो इसमें क्या होता है आपका, तो यहाँ तक हो गया आपका कंस्ट्रक्शन का। तो अब देखो एक जो कॉइल का एक्सिस है, इस कॉइल का एक्सिस तो कितना है आपका, कितना एंगल बन रहा है रेफरेंस से, 90 प्लस थीटा, राइट, और दूसरे कितना बन रहा है थीटा। समझ गए? तो अब देखो, देखो जो आपका जो ए है, ये कॉइल आपका जो मूविंग कॉइल ए है, ये आप मैंने रेफरेंस माना है, तो रेफरेंस से क्या बन रहा है आपका एंगल, थीटा बना रहा है। और मैंने कॉइल बी का कॉइल बी जो कॉइल आपका बी है इसका रेफरेंस ये है, और मैंने प्लेन ऑफ रेफरेंस क्या माना है, इस लाइन को माना है। तो यहाँ से ये कितना डिग्री एंगल बना रहा है, ये तो क्या इन दोनों के बीच में 90 है और ये प्लस थीटा। ठीक है, तो जो कॉइल बी है वो कितना एंगल बना रहा है, 90 प्लस थीटा, और जो कॉइल ए है कितना एंगल बना रहा है आपके प्लेन ऑफ रेफरेंस से थीटा एंगल बना रहा है। समझ गए? तो देखो सिंगल फेज जो आपका Power Factor Meter होता है तो जब हम इसको क्या करते हैं, इसको सीरीज आपके सर्किट में कनेक्ट करते हैं to to measure a power factor, तो क्या होता है आपका जो फिक्स कॉइल है, जो आपका ये जो फिक्स कॉइल है, इसमें जो लगा होता है फिक्स कॉइल, ठीक है, तो ये क्या आपका प्रोड्यूस करता है the fix, इसमें लिख लेना कि when the single phase power factor meter is correct, is connected in circuit to measure a power factor, then the fix coil, this one is fix coil, क्या करेगा आपका fix coil produced, fix coil produce a magnetic field due to which, due to which torque is produced in moving coil that is A and B. ठीक है, आपका ये जो फिक्स कॉइल है ये क्या होगा, आपका मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, जिसके कारण आपके मूविंग कॉइल ए और बी में क्या होगा, टॉर्क प्रोड्यूस होगा। ठीक है, तो देखो ये क्या होता है कि जो डायरेक्शन होता है, direction of torque in both moving coil is opposite, opposite to each other. क्या होता है कि जो डायरेक्शन होता है दोनों कॉइल में वो क्या होता है, एक दूसरे से अपोजिट होता है। समझ गए? अब देखो यहाँ तक, यहाँ तक समझ में आ गया। तो अब क्या हो गया कि when the torque produce in a both moving coil is equal then the pointer become stationary and gives the directly the power factor reading of load. समझ गए? क्या करता है कि जब आपका टॉर्क जो दोनों में ए और मूविंग कॉइल ए और बी में जो प्रोड्यूस हो रहा है, अगर दोनों इक्वल होते हैं तो क्या हो जाता है, आपका जो पॉइंटर वो क्या हो जाता है, स्टेशनरी हो जाता है, और आपको किसकी रीडिंग दे देता है, आपके, आपके जो स्केल जो, जो भी है पावर फैक्टर की रीडिंग दे देता है। ये क्या आपका यूनिटी पावर फैक्टर, इधर जाएगा तो क्या होगा, लैग करेगा, और इस साइड जाएगा तो क्या होगा, लीड करेगा। समझ गए? लैग कब करता है, जब आपका इंडक्टिव लोड होता है, लीड कब करता है, जब आपका कैपेसिटिव लोड होता है। अब देखो ये मैंने फेजर डायग्राम कैसे बनाया, जस्ट अ सेकेंड। अब देखो ये फेजर डायग्राम मैंने कैसे बनाया, दो मूविंग कॉइल थे that is A and B, ठीक है। तो ए किसके साथ कनेक्टेड था आपका, ए आपका था रेजिस्टेंस से कनेक्टेड था, ठीक है। तो क्या होगा, जो आपका रेजिस्टिव लोड होता है तो उसमें क्या होता है, जो आपका करंट होता है वोल्टेज के फेज में होता है। तो मैंने क्या दे वी, पहले मैंने क्या बनाया, एक रेफरेंस वोल्टेज बनाया that is we, ठीक है। और जो मान लो कि जो रेजिस्टेंस है उसका करंट क्या होगा, इसी डायरेक्शन में होगा, सेम डायरेक्शन में होगा, क्योंकि जो मान लो मूविंग कॉइल ए है तो वो उसमें वो, वो किससे कनेक्टेड है, आपका रेजिस्टेंस से कनेक्टेड है। तो रेजिस्टेंस में क्या होता है, जो वोल्टेज और करंट होते हैं वो क्या होते हैं, सेम फेज में होते हैं, ये पता है आपको। अब देखो, अब ये क्या आपका, ये आपका जो कॉइल बी था वो क्या था आपका, इंडक्टर से कनेक्टेड था। तो इंडक्टिव, इंडक्टर से, इंडक्टर क्या करता है, वोल्टेज से लैग करता है, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, बी हो गया करंट बी क्योंकि वो इंडक्टर आपका जो मूविंग कॉइल बी है वो किससे कनेक्टेड है? इंडक्टर से कनेक्टेड है तो करंट क्या होगा? लैग करेगा, ठीक है? और आपका लोड जो लोड करंट में जा रहा है वो हो गया आई तो मोस्टली क्या होता है, अपना लोड क्या होता है? लैगिंग होता है तो मैंने लैग बना दिया, मुझे पता नहीं कितना लैग करा तो अप्रोक्सीमेटली मैंने बना दिया। तो इन दोनों के बीच का मैंने एंगल क्या मान लिया? फाइव तो ये एंगल क्या हो जाएगा? टोटल कितना है? नाइनटी तो क्या हो जाएगा? नाइनटी माइनस फाइव समझ गया? अब देखो, जो आपका टॉर्क प्रोड्यूस हो रहा है मूविंग कॉइल ए में, वो क्या हो जाएगा? टॉर्क किसके प्रोपोर्शनल होता है? I A into I cos phi ठीक है? वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल और साइन थीटा ठीक है? साइन थीटा आपका क्या है? तो देखो, जो आपका आ, क्या आपका जो मूविंग कॉइल है तो क्या होगा? डिफ्लेक्शन टॉर्क जो प्रोड्यूस होगा ना, ठीक है, वही थीटा है आपका एंगल राइट तो देखो, इसमें क्या होता है, जो आपका, जो इसमें म्यूचुअल इंडक्टेंस भी होगा, क्योंकि इंडक्टिव लोड लगा हुआ है तो इंडक्टेंस किसके प्रोपोर्शनल होता है? एम किसके प्रोपोर्शनल होता है? कॉस फाई के प्रोपोर्शनल होता है राइट समझ गए? तो इसे डिफ्रेंशिएट जब करोगे डीएम डी थीटा क्या हो जाएगा? माइनस साइन फाई तो हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं? D D M D theta is directly proportional to sine theta तो म्यूचुअल इंडक्टेंस के बदले मैंने क्या लिखा है? साइन थीटा यहाँ पे आ गया। समझ गए? तो देखो, इसमें जो आपका ये जो करंट है आई ए है, ये किसके प्रोपोर्शनल है आपके? जो यहाँ पे जो आई ए करंट होगा, यहाँ पे लिख देते हूँ मैं। जो आपका आई ए करंट है वो किसके प्रोपोर्शनल है? सप्लाई वोल्टेज के। और जो आई बी करंट है वो भी किसके प्रोपोर्शनल है? आपके सप्लाई वोल्टेज के। समझ गए? अब देखो, जो आपका टॉर्क होता है ना, वो टॉर्क का क्या होता है formula? Torque is directly proportional to current in moving coil और करंट इन लोड। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया? क्या I A into I cos phi sine theta, क्योंकि आई और इन दोनों के बीच में रेफरेंस में मैंने देखा था क्या कितना एंगल था, फाई का था। ठीक है, समझ गए? तो यहाँ से क्या हो जाएगा, प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट को हटाने के लिए मैंने के ले लिया है, और आई ए मैंने आपको क्या बोला था, ये किसके प्रोपोर्शनल है, आपके वोल्टेज के प्रोपोर्शनल है। तो आई ए के बदले मैंने क्या लिया, वी लिया है, I cos phi sine theta. समझ गए? अब देखो सिमिलरली जो आपका टॉर्क प्रोड्यूस होगा मूविंग कॉइल बी में, वो क्या हो जाएगा, टॉर्क किसके प्रोपोर्शनल हो जाएगा, I B I cos 90 minus phi, this one this angle 90 minus phi plus sine plus theta. ठीक है, तो यहाँ से आप क्या लिख लोगे, V I sine phi cos 90 minus phi क्या होता है, साइन फाई कॉस थीटा। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया? अब देखो, अब आप क्या करोगे, सिमिलरली आप क्या करोगे, प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट हटाओगे तो यहाँ पे क्या ले लोगे, के ले लोगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, K V I sine phi cos, cos theta. तो देखो मैंने कब बोला था कि आपका पॉइंटर कब स्टेशनरी हो जाएगा, बताओ कब हो जाएगा आपका, जब पॉइंटर आपका मूव कर रहा था ना तो स्टेशनरी कब होगा आपका, कि when the torque produce in a both moving coil is equal then the pointer becomes stationary, ठीक है। तो अब देखो जब एट इक्विलिब्रियम कंडीशन क्या हो जाता है, आपका torque A equals to torque B हो जाएगा, दोनों टॉर्क्स क्या हो जाएँगे, इक्वल हो जाएँगे। तो दोनों को इक्वेट कर दो, जो दो इक्वेशंस आई थी, ये जो दो इक्वेशंस आए थे ना आपके टॉर्क ए के, ये क्या हो जाएगा one, this one is two, ठीक है। तो क्या हो गया यहाँ पे, torque A is equals to torque B, तो V I cos phi sine phi क्या हो जाएगा, V I sine phi cos phi, right, हमने देखा था ऊपर में। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, V I V I V I V I cut जाएगा। तो थीटा वाले टर्म्स को हम क्या करेंगे, एक साइड ले आएँगे और फाई वाले टर्म्स को एक साइड ले जाएँगे। तो क्या हो जाएगा, sine theta upon cos theta, sine phi upon cos phi. तो ये क्या हो जाएगा, टेन, टेन थीटा, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा, टेन फाई। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, tan theta equals to, sorry, tan phi equals to theta equals to phi, ठीक है, यहाँ से आ गया। तो क्या हो जाएगा आपका, जब क्या हो जाएगा, अगर आपका थीटा इक्वल्स टू फाइव हो जाएगा, दोनों एंगल इक्वल हो जाएँगे, तो आपको क्या मिल जाएगी, रीडिंग मिल जाएगी, ठीक है, समझ गए यहाँ तक। अब देखो अब क्या होता है कि <coughs> सॉरी, तो इससे क्या होगा कि मतलब ये आपका क्या हो गया, कंडीशन मिल गया, when theta equals to phi then we get the reading. तो ये था आपका Single Phase Power Factor Meter, ठीक है।